है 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 वाट सब कैसे आप सब सो गाइज तोड़े आइंग तो मैंशन फाइफ रूट नेम डियाबिटिक पेशंट शुद नौट इट सो गाइज चलो बात करते हैं लेट से स्टार्ट इस वीडियो एंड की वाचिंग तो गाइज बात करता हूँ बनाना की यानि केला जिसको एनरजी फूट भी कहा जाता है और बोडी बूश्टर भी इसको कहा जाता है गाइज बनाना में यानि केले में काप्स का अमाउंट बहुत ज्यादा होता है और यह इंस्टेंट एनरजी प्रोवाइड करता है इसलिए और यह जो जो पैशन्स हैं उनके लिए बहुत ज्यादा हामफुल हो सकता है क्योंकि इसमें शुगर लेवल बहुत ज्यादा होता है और यह शुगर लेवल आपका बढ़ा सकता है ब्लड में तो इसको अवैड करें सो दूसरा जो फ्रूट है वह मैंगो है मैंगो यानि एक मैंगो में 45 फाइफ ग्राम नेच्रल शुगर होती है तो अगर आप दो पकेवे आम खाते हैं तो यानि 90 ग्राम नेच्रल शुगर ध्यान रखिए आपको मैंगो को अवोईड करना है अगर आपको डाइबिटीज है आम में शुगर लेवल बहुत ज्यादा होता है और यह डाइबिटी डाइबिटीज के जो पेशन्स हैं उनके लिए बहुत ज्यादा हामफुल हो सकता है इट कैन स्पोईल यूर ऑवर ऑल हेल्थ सो गाइस जो तीसरा जो फ्रूट है वह है चेरी एक कप चेरी में 18 ग्राम शुगर होती है तो जितना हो सके इसको अवोईड करें चेरी बहुत ज्यादा इसमें शुगर होता है शुगर की मातरा जो होती है वह बहुत ज्यादा होते हैं चेरी में तो इसको अवैड करें जितना हो सके सब सब्सक्रें uniform fruits है जो fourth fruits है वो है grapes so a cup grapes में 23 gram sugar होती है okay you get it I hope so a cup grapes में 23 gram sugar होती है तो please जितना हो सके इसको avoid करें can also spoil your health and it can be very harmful for your हेल्थ सो अवएड ग्रैप्स जितना हो सके जब आपको डाइबटीज हो अगर आप डाइबटिक पैशंट्स है तो इन चीजों को इन फलों को आपको अवएड करना पड़ेगा नहीं तो आपकी जो हेल्थ है वो बिगड़ सकती है और आप कि जो लाइफ है वो स्पोयल हो सकती है क्योंकि इन में शुगर की मातरा बहुत ज्यादा होती है तो अवएड करें प्लीज इन फलों को और जो पांच हुआ जो फूर्ट है वो है लीची लीची इस ऑलसो वन अव दा हाई शुगर लेवल फूर्ट सो अवएड इट जितना हो सके एक प्लीची में 29 ग्रैम शुगर होती है तो प्लीज जितना हो सके इसको भी आवएड करें यह पांच फल ऐसे हैं जो मैंने आपको बता दिए बहुत ज्यादा शुगर लेवल होता है और रेगुलरली आप अपना जो शुगर लेवल है वो डॉक्टर से डॉक्टर के पास जाकर मॉनिटर कराते रहें रेगुलरली चेक कराते रहें कि कितना शुगर लेवल हो चुका कितना मैंटेन होना चाहिए जो इन पांच फलो को आपको नहीं खाना अगर आपको डाबिटीज है so guys if you like this video please do subscribe for more healthy videos and stay healthy stay happy till then take care bye bye thank you friends thank you